हेलो फ्रेंड्स, तो कैसे आप लोग? आशा करता हूँ आप सब अच्छे होंगे। आज के इस वीडियो में एक बहुत ही अच्छी वैकेंसी आई है, इसके बारे में हम बात करेंगे। वो है CISF कांस्टेबल भर्ती, ठीक है। और इसके बारे में आपको डिटेल बताऊंगा कि कौन-कौन अप्लाई कर सकता है, इसकी एज लिमिट क्या रहने वाली है, परीक्षा कब होगी, सिलेबस क्या रहेगा, आवेदन की अंतिम तिथि क्या है, कट ऑफ क्या रहेगा, इन सब के बारे में डिटेल में बात करूंगा। और ऑफिशियल नोटिफिकेशन जो मेरे पास आई है उसकी, उसके साथ मैं आपको बताऊंगा। तो प्लीज़ आपके जितने भी डाउट्स हैं वो सारे इस वीडियो में क्लियर हो जाएंगे। तो इस वीडियो को लास्ट तक वॉच कीजिए, ठीक है। और साथ ही साथ आपको इस, इस वीडियो में इसका जो, इसका जो एक स्ट्रेटजी क्या होनी चाहिए तैयारी करने का, वो भी आपको मिलेगा। तो चलिए फाइनली हम बात कर ले रहे हैं इसका जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है उसके बारे में। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है सेंट्रल इंडस्ट्रियल सिक्योरिटी फोर्स की तरफ से भर्ती निकाली गई है। और इसका जो डेट ऑफ जो इसका ऑनलाइन एप्लीकेशन स्टार्ट्स है वो हो गया ट्वेंटी नाइन जनवरी दो हज़ार बाईस से। और इसका लास्ट डेट कब है अप्लाई करने का, वो है आपका चार मार्च दो हज़ार बाईस, ठीक है। तो इस टाइम के बीच आपको अप्लाई कर देना है। और मैं आपको बता दूं ये वैकेंसी केवल मेल के लिए निकली है, ठीक है। और सैलरी भी काफ़ी अच्छी खासी है, आप देख सकते हैं इक्कीस हज़ार सात सौ से आपका सैलरी स्टार्ट होगा का, इसलिए ये काफ़ी अच्छी वैकेंसी आप सभी के लिए और बहुत अच्छा मौका है, क्योंकि आर्मी, आर्मी रैली का जो कैंडिडेट वेट कर रहे हैं उनके लिए भी बहुत अच्छी मौका है। तो प्लीज़ आप इससे हाथ से न जाने दें। और पोस्ट भी काफ़ी अच्छी खासी रहने वाली है, ठीक है। तो चलिए अब और भी जो भी आपकी डिटेल्स जानकारी है वो मैं आपको देता हूँ। ये जो वैकेंसी निकली है वो central industrial, industrial security force में निकली है, ठीक है। सबसे पहले मैं बात कर रहा हूँ इसका एजुकेशनल क्वालिफिकेशन के बारे में। तो जो भी कैंडिडेट ट्वेल्थ पास हैं, ठीक है, हाँ, तो वो इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। साथ ही साथ हाँ, इसका जो एक आप में साइंस सब्जेक्ट होना चाहिए तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। एज लिमिट क्या है? एज लिमिट आपका अठारह वर्ष तेईस, तेईस वर्ष के बीच है, ठीक है। और साथ में जो S S C S T category candidate हैं उनको पाँच वर्ष एज में रिलैक्सेशन मिलेगा और ओ बी सी को थ्री वर्ष, ठीक है, और एक्स सर्विसमैन को थ्री ईयर्स। तो ये आप यहाँ पे देख सकते हैं। साथ ही साथ इसका जो फिजिकल स्टैंडर्ड है वो क्या है, आपका हाइट जो है, जिस जिन कैंडिडेट का हाइट एक सौ सत्तर सेंटीमीटर है वो इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। साथ ही चेस्ट है वो आपका eighty to eighty two eighty five centimetre होना चाहिए और जो आपका चेस्ट का एक्सपेंशन होता है आपका फाइव सेंटीमीटर होना चाहिए, ठीक है। तो ये आपकी जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन था और फिजिकल स्टैंडर्ड के बारे में मैंने आपको बताया। अब चलिए अब, अब हम जान लेते हैं कि इसका जो फिजिकल इफिशियंसी, इफिशियंसी टेस्ट होगा वो कैसे होने वाला है। तो आपको देखिए आपका जो पीईटी होगा मतलब फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट, वो आपका कैंडिडेट को आपको पाँच किलोमीटर चौबीस मिनट में दौड़ना है। तो एक, एक अच्छी खासी रनिंग है आपके लिए। तो पाँच किलोमीटर दौड़ना है मात्र चौबीस मिनट में, ठीक है। और उसके साथ सबसे पहले आपका पीईटी होगा, ठीक है। इसका जो सिलेक्शन इसका जो सिलेक्शन प्रोसेस है उसमें आपका सबसे पहले फिजिकल होगा, फिजिकल के बाद आपका पीएसटी होगा, मतलब फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट इसका, और उसके उसके बाद इसमें आपका हाइट वगैरह और वेट वगैरह मेजर किया जाएगा। और उसके साथ आप देख सकते हैं कि इसमें जो हाइट का है वो यहाँ पे रिलैक्सेशन भी है, जैसे जो कैंडिडेट गढ़वाल, कुमाऊं, हिमाचल प्रदेश, गोरखास इनसे बिलोंग करते हैं और उनका यहाँ पे हाइट एक सौ पैंसठ पैंसठ सेंटीमीटर मांगा गया है, ठीक है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट यहाँ पे है जो आप दे, दे सकते हैं। बाकी के लिए तो हाइट एक सौ सत्तर सत्तर सेंटीमीटर ही है, ठीक है। अब चलिए, अब मैं बात कर रहा हूँ नेक्स्ट, और जब आपका फिजिकल होगा, फिजिकल के बाद आपको पीएसटी होगा, मतलब फिजिकल मेजरमेंट टेस्ट होगा, और उसके बाद आपका जब दोनों क्वालिफाई हो जाएंगे तो उसके बाद आपका रिटन एग्जाम होगा। अब जो आपका रिटन एग्जाम होगा उसका आ, सबसे पहले या तो या ओ एम आर हो सकता है या सी बी टी हो सकता है, ठीक है, दोनों यहाँ पे लिखा हुआ है, बट ज़रा चांस ज़रा चांसेस हैं सी बी टी होने का। तो जो कैंडिडेट आपको P E T P S T में क्वालिफाई करेंगे उनको इस एग्ज़ाम में बैठने का मौका मिलेगा। और इसमें आपको चार पोर्शन है, जैसे जैसे आप देख सकते हैं, पार्ट ए में आपका जनरल इंटेलिजेंस और रीजनिंग क्वेश्चन आएंगे पच्चीस पच्चीस मार्क्स के, और साथ में पार्ट बी से जनरल नॉलेज एंड अवेयरनेस से क्वेश्चन आएंगे पच्चीस मार्क्स के, पच्चीस क्वेश्चंस। और साथ में पार्ट सी में आपका एलिमेंट्री मैथमेटिक्स मतलब जो सिंपल मैथ्स होता है वो आपका रहेगा पच्चीस नंबर का, और साथ में जो पार्ट डी है वो आपका इंग्लिश और हिंदी मतलब दोनों लैंग्वेज के क्वेश्चन रहेंगे, आप जो चाहें वो उसे चूज करके उसको सॉल्व कर सकते हैं। और ये जो चार पोर्शन है उन सबको मिलाकर आप टोटल क्वेश्चन हंड्रेड रहेंगे, और टाइम ड्यूरेशन कितना रहेगा एक सौ बीस मिनट, मतलब दो घंटे का समय रहेगा और क्वेश्चन रहेंगे हंड्रेड, ठीक है। तो ये ये जो है ये आपका रिटन एग्जामिनेशन का पैटर्न रहने वाला है, जिसके बारे में जिसके बारे में मैंने आपको डिटेल में बताया, ठीक है। और उसके साथ ही आप आप जब इसमें क्वालिफाई होते हैं तो आपकी मेरिट लिस्ट जो बनेगी, जो जो आपका फाइनल सिलेक्शन होगा वो आपको इसी बेस होने वाला है रिटन एग्जाम पर, क्योंकि पीएसटी और पीईटी दोनों आपको केवल आपका फिजिकल और फिजिकल का जो मेजरमेंट टेस्ट होगा वो केवल दोनों केवल क्वालिफाई हैं, आपको जो फाइनल मेरिट होगा वो इस पर होगा। जब आप जब आप फाइनली रिटन एग्जाम पास कर लेते हैं, आफ्टर दैट आपकी जो आपका डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन और मेडिकल एग्जामिनेशन होगा, ठीक है। और उसके बाद जो है आपकी फाइनल मेरिट बनेगी। तो और फाइनल मेरिट फाइनल मेरिट जो आपका बनेगी वो किस पर बनेगी, तो फिर से आपको बता दूं, आपका जो रिटन एग्जाम होगा उस पर बनेगी, क्योंकि आपका फिजिकल केवल केवल क्वालिफाई है इस बार, ठीक है। तो इसमें देखिए आप यहाँ पे लिखा हुआ है कि the minimum percentage of marks of qualification, आपका जो रिटन एग्जाम होगा उसमें का मिनिमम सीबीटी मार्क्स आना चाहिए। अगर आप अन रिजर्व और ई डब्ल्यू एस और एक्स सर्विस मैन है तो कम से कम थर्टी फाइव परसेंट मार्क्स आपका होना ही चाहिए। और अगर आप एस सी एस टी और ओ बी सी हैं तो आपका थर्टी थ्री परसेंट मार्क्स होना चाहिए, ठीक है। अब मैं फाइनली बात कर ले रहा हूँ, यहाँ पे देख सकते हैं जो आ, बहुत बहुत बार ऐसा आता है कि वैकेंसी जो हमारी निकली है, जैसे मैं आपको वैकेंसी के बारे में बता दूँ तो वैकेंसी हमारी विभिन्न विभिन्न पार्ट्स में निकली है।
आप देख सकते हैं कि वैकेंसी हमारी जो निकली है यहाँ पे अंडमान निकोबार, ठीक है, आंध्र प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश, आसाम, बिहार, चंडीगढ़, छत्तीसगढ़, दादरा नगर हवेली, दिल्ली, गोवा, गुजरात, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, जम्मू कश्मीर, झारखंड, कर्नाटक, केरला, लद्दाख, लक्षद्वीप, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, मणिपुर, मेघालय, मिजोरम, नागालैंड, उड़ीसा, पुडुचेरी, पंजाब, राजस्थान, सिक्किम, तमिलनाडु, तेलंगाना, त्रिपुरा, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड और वेस्ट बंगाल, ठीक है। इसमें आपको जैसे यहाँ पे कुछ एक्स्ट्रा लिख रहा है, यहाँ एरिया जो लिखा है, एरिया यहाँ पे इंटायर स्टेट लिख रहा है, कहीं लिख रहा है नक्सल, कहीं नक्सल, कहीं इंटायर। तो आपके मन में ये सा आता होगा कि किस रीजन में या कौन सा जो स्टेट है वो इंटायर में आता है, कौन आता है नक्सल में। तो इससे संबंधित जो आपका डाउट्स है वो मैं आपका अभी दूर कर दे रहा हूँ। यहाँ पर देखिए जो टोटल वैकेंसीज है वो आपका यहाँ टोटल है ग्यारह सौ उनचास वैकेंसी टोटल है। तो चलिए फाइनली हम लोग देख लेते हैं कि इंटायर स्टेट और नक्सल नक्सल स्टेट कौन होता है और उसमें कौन कौन से राज्य आते हैं, ठीक है। तो मैं आपको बता रहा हूँ, यहाँ पे आप देख सकते हैं जो आपका जो इंटायर स्टेट और नक्सल का लिखा हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे स्पष्ट यहाँ पे लिस्ट जारी किया गया है। यहाँ पे देखिए जो यहाँ पे जो जैसे जैसे आंध्र प्रदेश हो गया, तो आंध्र प्रदेश का जो जिसमें आपको कुछ यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट भी लिखा लिखा हुआ है, आप उसको देख लीजिएगा, आपका जो स्टेट होगा उसे संबंधित। यहाँ पे जो लिखा है name of Naxal military affected district in states, ठीक है। तो हर स्टेट में जो है और नक्सल एरिया भी है और मिलिट्री अफेक्टेड एरिया भी है, ठीक है। तो आप देख सकते हैं अपने अपने स्टेट लेकर, जैसे मान लीजिए अगर कोई बिहार से है तो इसमें औरंगाबाद, बांका, गया, जमुई, कैमूर, लखीसराय, मुंगेर, नवादा, रोहतास और वेस्ट चंपारण, ये किसमें आता है, ये आपका नक्सल एरिया में आता है। तो इस तरह से आप देख सकते हैं, क्योंकि जब आप अप्लाई करेंगे तो इसमें आपका ये प्रेफरेंस डालना एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल होता है, क्योंकि आपका जो मेरिट बनेगा तो तो नक्सल एरिया वाइज बनता है। तो इसीलिए अगर आप नक्सल एरिया से हैं तो आप नक्सल एरिया डालिएगा। तो इसमें आपको कैसे पता चलेगा, तो अपने डिस्ट्रिक्ट का नाम इस अपने स्टेट के नाम को देखते हुए आपको देखना है। आप जिस भी स्टेट से बिलोंग करते हैं वहाँ देखिए, और साथ में जो इसमें जो जो हम जो डिस्ट्रिक्ट का नाम दिया गया है उसको देखिए, यहाँ से आपको पता चल जाएगा कि वो किस किसमें आता है, या तो मिलिट्री अफेक्टेड होगा और नहीं तो नक्सल एरिया होगा, ठीक है। तो आप इसमें लिस्ट यहाँ पर दिया हुआ है, आप यहाँ से दे सकते हैं, ठीक है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन थी जो मैंने आपको दी इस वैकेंसी के रिगार्डिंग। आशा करता हूँ कि ये आपको आ, जो मेरी आ, जो ये वीडियो है वो आपको पसंद आई होगी। और अगर आप इसके लिए एलिजिबल है तो प्लीज़ आपके लिए आपके लिए आप इसके लिए ज़रूर अप्लाई करें, क्योंकि ये कितनी काफ़ी दिनों के बाद एक अच्छी, बहुत अच्छी वैकेंसी आई है और काफ़ी अच्छी एक जॉब है आपको CISF में, बिकॉज़ जिसमें उतना वर्कलोड नहीं रहता, ठीक है। और साथ में इंजॉय करने का बहुत ज़्यादा मौका मिलेगा इसमें, इस जॉब में, ठीक है। बिकॉज़ ये एक आपको आपको पोस्टिंग भी होगी वो एक लोकल एरिया में होगी, कोई इतना हार्ड एरिया में नहीं होता है, तो आपका ये बहुत ही इंजॉयबल जॉब है।
तो इसका फिर से बता दूं कि इसका जो एप्लीकेशन जो लास्ट डेट है आपको याद रखना है चार मार्च दो हज़ार बाईस को है, उससे पहले आपको अप्लाई कर देना है। तो ये कुछ बेसिक जो आपकी इन्फॉर्मेशन थी उस इस भर्ती के रिगार्डिंग जो मैंने आपको दी। आशा करता हूँ आपको इस वीडियो पसंद आई होगी। अगर इस वीडियो आपको पसंद आई हो, ठीक है, तो आप इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर करें और साथ में ऐसे ही आपको डेली अपडेट के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि जब भी कोई नई वैकेंसी आती है तो मैं आप तक लेकर आता हूँ। और पूरी डिटेल मैंने इस वीडियो में आपको बताई है cisf के रिगार्डिंग। अगर आपको इससे संबंधित और कोई डाउट रह गया हो तो प्लीज़ आप हमें कमेंट करें, मैं आपको इसका रिप्लाई ज़रूर करूँगा। और तो प्लीज़ आपसे यही रिक्वेस्ट है कि अगर आप इसके लिए एलिजिबल हैं तो जल्दी से अप्लाई कर दें और उसकी तैयारी में लग जाएं, ठीक है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए देखते रहिए, बाय बाय।